आप सभी का आज के एक नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं class six chapter number nine बाल लीला शीर्षक कविता का क्वेश्चन आंसर हम लोग जानने वाले हैं। तो चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। दोस्तों हमारा प्रश्न अभ्यास पाठ से एक का है, अपने साथियों द्वारा लगाए गए आरोपों आरोपों को गलत बनाने के लिए कृष्ण अपने माँ के सामने कौन कौन से तर्क रखते हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं आंसर। उत्तर है हमारा, श्री कृष्ण भांति भांति तर्क देकर अपने माँ को आश्वस्त करना चाहते हैं कि उन्होंने माखन नहीं खाए। कन्हैया का पहला तर्क है कि माँ तूने तुम मुझे सुबह होते ही गाँव की रखवाली के लिए गायों की रखवाली के लिए मधुबन भेज देती है, फिर मैं तो गाँव के साथ गाँव के साथ मतलब गाय के साथ शाम को घर लौट पाता हूँ, फिर मैं माखन कब चुराता हूँ। दूसरी बड़ी बात तो यह है कि मैं माखन मक्खन का मटका तो छीके पर लटकता है, वहाँ तक मेरी बाँह पहुँच ही नहीं पाएगी। तीसरी बात तो मैया यह कि तेरे ग्वाल बाल मुझे बदनाम करने के लिए मक्खन मेरे मुंह पर लगा देते हैं और तुम इतनी भोली हो कि इनकी बातों में आ जाती हो। कन्हैया अपने बचाव में अंतिम अस्त्र फेंकते हैं और यह कहते हैं, वह तुम्हारे मन को कुछ भी भेद है और क्योंकि मैं तेरा बेटा हूँ, मुझे जन्म देने वाली माँ तो और और कोई है, फिर तुम मुझ पर विश्वास कैसे करोगी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर टू है हमारा, नीचे कुछ पंक्तियां दी हुई है, इन पंक्तियां से बाल लीला के पदों को छांट कर लिखिए जिनका भावार्थ उन पंक्तियों में दिया गया है। माँ मैं अभी बहुत छोटा हूँ, छोटी छोटी मेरी बाहें हैं, छीका मैं किस तरह पा सकता हूँ। माँ मेरे दोस्त अभी दुश्मन बन बैठे हैं, मेरे मुंह पर जबरदस्ती माखन लगा दिए हैं। देखिए कौन सा पद का भावार्थ दिया था। मैं बालक बहियन को छोटो छीकों के ही विधि पायो, ग्वाल बाल सब बैर परे हैं बरबस मुख लपटायो। यही कविता का पंक्ति है जिसका भावार्थ दिया था। माँ अपनी यह लाठी और कंबल लो, तूने मुझे बहुत परेशान किया है। इस पर यशोदा हंसकर कृष्ण को गले लगा लेती है। देखिए यहाँ पंक्ति है, सूरदास सब हंसी जसोदा ले उरकंठ लगायो, यही पंक्ति है। ठीक है, अगला देखते हैं हम लोग।
तो पाठ से आगे है हमारा अपने बचपन की कोई भी मज़ेदार घटना लिखिए। तो ये आप अपने बचपन का लिखेंगे, तो अगर तो ये आप अपने बचपन का लिख दीजिएगा। अगर आप जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करिए, हम आपको इसका उत्तर दे देंगे। ठीक है, आप अपने मर्जी से, आप अपना घटना है तो अपने बचपन का घटना आप ही लिखिए। दोस्तों अब है हमारा प्रश्न नंबर दो, निम्नलिखित पद का अर्थ अपनी मातृभाषा में लिखिए। मैं बालक बहियन को छोटो छीको से विधि पायो, ग्वाल बाल सब बेर परे बेर परे हैं परवश मुख लपटायो। इसका अर्थ लिखना है। तो देखिए, माँ मैं तो बच्चा हूँ, मेरे साथ भी छोटे छोटे हैं, मेरे अभी छोटे छोटे हाथ हैं, बाहें, ऊंचे सीख को मैं कैसे प्राप्त कर सकता हूँ। ये ग्वाल के बच्चे मुझसे दुश्मनी पाल रखे हैं, माखन खायो वे तथा जबरदस्ती मेरे मुंह में माखन लगा दिए, जिसमें मैं चोर साबित हो जाऊं, जिससे मैं चोर साबित हो जाऊं। इस यही अर्थ है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तू जननी मन की अति भोरी, इनके कही पतियायो, जी या तेरे कछु भेद उपजी है, जानी परायो जायो। तो इसका अर्थ है, माँ तू मन की अति भोली है, इसी से तो इनकी बातों पर विश्वास कर ली है। तुम्हारे हृदय में मेरे प्रति कुछ भेद उत्पन्न हो गया है, क्योंकि तुम मुझको पराया का पुत्र मान रही हो। यही इसका अर्थ है, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। व्याकरण का हमारा प्रश्न नंबर वन है, निम्नलिखित शब्दों को स्थानीय बोली में क्या कहते हैं लिखिए। भटकयो को, बहियन को, चोक छीको को, प्रायो को, लकुटी को। लुकटी है लकुटी होगा। भटकयो का होगा भटकते रहा, भटकना। बहियन बाह, चीको सीका जिस जो छप्पर में लटकाया जाता है, रस्सी का बना होता है। प्रायो प्राय दूसरा, लकुटी डंडा लाठी। तो इसी प्रकार हमारा यह चैप्टर का क्वेश्चन आंसर पूरा होता है। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।